डियर व्यूअर्स, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो वो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं मेरा channel MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूअर्स, उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है ascariasis। वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपना टॉपिक। सबसे पहले हम बात करते हैं कि ascariasis क्या है। दरअसल में ये एक पैरासिटिक इन्फेक्शन है और ये कीड़ा ज़्यादातर मिट्टी में पाया जाता है और मिट्टी से ही लोगों में मुंतकिल होता है। ये ऐसा इन्फेक्शन है जो कि पूरी दुनिया में पाया जाता है। अगर हम बात करें कि ascariasis बीमारी या इन्फेक्शन की वजह क्या चीज़ बनती है तो एक पैरासाइट है, एक कीड़ा है जिसका नाम है Ascaris lumbricoides। ये roundworm में सबसे बड़ा कीड़ा होता है, इसलिए इसे जाइंट वर्म भी कहा जाता है। ये 25 सेंटीमीटर या 25 सेंटीमीटर से ज़्यादा बड़े साइज़ में भी होते हैं। ये आंतों में मौजूद जो कीड़े होते हैं तो उनमें से ये कीड़ा सबसे आम तौर पर पाया जाने वाला कीड़ा है। अगर हम इस कीड़े की माइक्रोस्कोपिक फॉर्म्स की बात करें तो ये दो फॉर्म्स में अवेलेबल होता है। पहली फॉर्म को कहा जाता है एग या ओवा। एग और ओवा के चार फॉर्म्स होते हैं, आप साथ में पिक्चर्स भी देख सकते हैं। पहली जो एग फॉर्म है उसे कहा जाता है फर्टिलाइज्ड फॉर्म। दूसरी जो फॉर्म है उसे कहा जाता है डीकॉर्टिकेट फॉर्म और इसमें जो आउटर मेम्ब्रेन होती है तो वो इससे हट जाती है। तीसरी जो फॉर्म है उसे कहा जाता है एम्ब्रियोनेटेड फॉर्म और इसमें जो कीड़ा है तो वो एग के अंदर बन चुका होता है और वो तैयार होता है कि ये एग जो है ये फटे और इससे जो वर्म या लार्वा है वो बाहर निकले। चौथी जो फॉर्म है उसे अनफर्टिलाइज्ड फॉर्म एग या ओवा कहा जाता है। इसके अलावा जो दूसरी फॉर्म है, जो लार्वा फॉर्म है, जो वर्म फॉर्म है, उसमें मेल और फीमेल लार्वा फॉर्म होते हैं, जिसमें जो फीमेल लार्वा होता है वो as compare to male larva वो साइज़ में बहुत बड़ा होता है। बात करते हैं Ascaris lumbricoides के लाइफ साइकिल पर, तो सबसे पहले इसका जो इन्फेक्टेड एम्ब्रियोनेटेड एग्स होते हैं तो वो गंदी खुराक या गंदे हाथों की मदद से हमारे मुंह के रास्ते से हमारे जिस्म में दाखिल हो जाते हैं। ये एग्स अंदर हमारे आंतों में फट जाते हैं, पहुंच जाते हैं ये फिर जिगर में और हमारे फेफड़ों में। ये फिर हवा की नाली तक ऊपर जाते हैं और दोबारा से नीचे हमारी आंतों में आ जाते हैं। छोटी आंत में ये कीड़े मैच्योर होते हैं, वहाँ पर ढेर सारे अंडे ये देते हैं और फिर वो अंडे जो स्टूल है, फीसेस हैं, उसमें ये फिर पास होते हैं। जैसे ही ये अंडे मिट्टी में जाते हैं नीचे तो ये फर्टिलाइज्ड फॉर्म में होते हैं और 30 से 40 दिन लगते हैं कि ये इन्फेक्टिव एम्ब्रियोनेटेड फॉर्म में चेंज हो जाएं, तब्दील हो जाएं और दोबारा से किसी भी शख्स को ये मुतासिर कर सकें। अभी बात करते हैं ascariasis के अलामात पर कि जब ascariasis का इन्फेक्शन होता है तो मरीज़ में अलामात क्या होती हैं। मरीज़ को बुखार होता है, मरीज़ को खांसी होती है, बलगम में खून आता है, पेट का शदीद दर्द होता है, आंतों में ज़ख़म पड़ सकते हैं, लोएफ्लर सिंड्रोम हो सकता है। मरीज़ का वज़न दिन ब दिन कम हो रहा होता है, मरीज़ बहुत ज़्यादा थकता है और जो कीड़े हैं तो वो स्टूल में भी पास हो जाते हैं और कभी कभार वो उल्टियों में भी बाहर निकल आते हैं। मरीज़ का पेट ख़राब रहता है और स्टूल में खून भी आ सकता है। अगर हम तशख़ीस की बात करें कि ascariasis के लिए तशख़ीसी टेस्ट कौन से हैं, तो एक ही टेस्ट है जो बहुत आम तौर पर किया जाता है लेबॉर्ट्रीज़ में और वो है स्टूल रूटीन एग्जामिनेशन। इसके अलावा अगर हम इलाज की बात करें तो इलाज में इसके लिए दो किस्म के जो मेडिसिन हैं वो अवेलेबल हैं। अगर इन दोनों में से कोई भी लिया जाए तो ये कीड़े बहुत आसानी से मर सकते हैं। पहला जो मेडिसिन है वो कहलाता है अल्बेंडाजोल और दूसरा जो मेडिसिन है वो कहलाता है मेबेंडाजोल। इन दोनों में से कोई भी इस्तेमाल करें तो वो मुअस्सर होगा। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोग को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।